हेलो एंड जय हिंद। चलिए शुरू करते हैं S R T. S R T क्या होता है वो मैंने आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि S R T situation reaction test, इसको एडिबिलिटी टेस्ट फर्स्ट कहते हैं या एटी वन भी कहते हैं, जो Airforce me पी एफ टी के बाद होता है। ये फोर्टी फाइव क्वेश्चन होते हैं, तीस मिनट का टाइम होता है इसमें। और इसमें सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो होती है कि 45 में से 45 अटेम्प्ट करने पड़ते हैं, वो सही करें या गलत करें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें 45 अटेम्प्ट करने ही हैं। अगर आप एक भी क्वेश्चन छोड़ते हैं तो आप इसमें एलिजिबल हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे, इनएलिजिबल हो जाएंगे, क्योंकि मेन मोटो इसका ये है कि पूरे अटेम्प्ट करने हैं। और सही तो सभी होते हैं इसमें क्वेश्चन, बस इसमें पॉसिबिलिटी होती को, कोई ज़्यादा सही होता है, कोई कम सही होता है, क्या कैसे इन क्वेश्चन के ज़रिए हम लोग समझेंगे। चलिए आप शुरू करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, आप लोग देखिएगा कि इसमें कहा जा रहा है कि आपको सड़क के किनारे एक कोने में, कोने से फटा, फटा हुआ दो हज़ार का नोट मिला, लेकिन पेट्रोल पंप पर उसे लेने से मना कर दिया। कोई आपको दो हज़ार का नोट फटा मिला जो पेट्रोल पंप में ले गए, वहाँ से मना कर दिया गया कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमें याद रखनी चाहिए। जैसे कि हमें जेन्युइन बात सोचनी है जो हम कर सकते हैं, जो रियल लाइफ में करते हैं, ना कि इमेजिनेशन में कि हम सोल्जर हैं, हम फाइट करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं। हमें बिल्कुल जेन्युइन सोचना है। इसमें से अब क्या ऑप्शन देखते हैं कि क्या सही हो सकता है। उसे भारी भीड़ के दौरान शराब की दुकान में प्रयोग कर लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि वो तुम्हारा नोट थोड़ी ना है कि हम यूज कर लेंगे, वो मिला है तो उसे अग, अगला ऑप्शन देखते हैं। पूरे दिन किसी टैक्सी में यात्रा करके और किसी सुनसान अंधेरी जगह पर ड्राइवर को प्रयोग करके करने के लिए देंगे, नहीं, ऐसा भी नहीं। चौ-, चौथा ऑप्शन, बैंक में जाकर कुछ छूट पर बदलाएंगे, नहीं, क्यों तुम्हारा नोट है जो बदलाएंगे, गलत। किसी धार्मिक स्थान पर दान करेंगे, हाँ ये हो सकता है। देखो क्वेश्चन ऑप्शन सभी लग रहे हैं कि सही है, लेकिन कौन सा ज़्यादा एग्जैक्ट सही है वो हमें यहाँ पे प्रेफर करना है। जैसे डी ऑप्शन में ये इसलिए सही हो सकता है क्योंकि इसे धार्मिक स्थान पर देंगे जाके दो हज़ार का नोट, तो हमें ए, धार्मिक स्थान में चूँकि पैसे उसका नहीं है इसलिए वह इसे दान कर देगा ताकि इसका इस्तेमाल अच्छे काम में कर लिया जाए। दान कर लेगा धार्मिक स्थान पर तो वो कहीं अच्छे स्थान, किसी गरीब को भंडारे में या किसी स्थान पर ऐसे प्रयोग करके पैसे को उपयोग में लिया जा सकता है, क्योंकि उसका तो है नहीं पैसा कि वो कहीं यू-, अपने यूज में ले ले, इसलिए वो दूसरों के हित के लिए दे देगा, दान कर देगा। तो इसमें ऑप्शन डी को हम सही मानेंगे।
है, बाकी सब सही। आप कोई भी लगाएंगे तो गलत नहीं होगा। किसी में पच्चीस परसेंट सही है, कोई पचास परसेंट, कोई पचहत्तर परसेंट, कोई हंड्रेड परसेंट तो कोई सही नहीं है, कोई नब्बे परसेंट। तो इस वजह से हमें देखना है कुछ कौन ज़्यादा प्रेफर करता है, कौन ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स करता है ऑप्शन। ऑप्शन के हिसाब से ही हमें इसे आंसर देना है, ऐसे अपने आप से तो दे ही नहीं सकते। ऑप्शन को हम देखेंगे, जज करेंगे कौन सा ज़्यादा एग्जैक्ट लग रहा है कि हाँ ये जेन्युइन हो सकता है, ये होना ही चाहिए, इसलिए डी ऑप्शन। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अक्सर लोग गलत कर देते हैं। काफ़ी बार देखा गया है कि ऐसे क्वेश्चन अक्सर बार गलत होते ही होते हैं, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन आप देखिए पढ़ के एक बार और पॉज करिए, अपना क्वेश्चन स्वयं करिए, फिर उसके बाद मेरा ऑप्शन देखिए क्या सही हो सकता है मेरे अकॉर्डिंग या इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो पॉज करिए, अपना आंसर लगाइए, टिक लगाइए, उसके बाद मेरा देखिए एक्सप्लेनेशन देखिए क्या सही है। और अगर आपको लगता है कि नहीं इसमें से बी या सी कुछ दूसरा मेरे अपोजिट हो सकता है तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, तो मैं अपना ऑप्शन देखूंगा, फिर से दोबारा रिव्यू करूंगा। चलिए देखते हैं। आप एक युवा उत्सव के दौरान विश्वविद्यालय प्रतिनिधिमंडल की तरफ से पाकिस्तान की यात्रा पर जाते हैं। वहाँ कुछ विद्यार्थी आपके सामने आपके राष्ट्र को गालियाँ देते हैं। जैसे ऐसे क्वेश्चन में हम लोग कभी-कभी भावुक हो जाते हैं या अग्रेसिव टाइप के ऑप्शन देते रहते हैं, तो वहीं पे हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है और वहीं पे जज कर लेता है और एग्जामिनर कि हाँ ये थोड़ा सा पेशेंस वाला नहीं है। और पेशेंस की बहुत ज़रूरत होती है यहाँ पे, क्योंकि हमें पेशेंस की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि इन्हें समझना पड़ेगा ना कि क्या कहाँ पे क्या ज़रूरत है। ऐसा नहीं है हर जगह गोलियाँ चलाओगे, ऐसा नहीं है। कभी-कभी दिमाग का यूज़ करना, कभी क्या करना, वो हमें देखना पड़ेगा। चलिए अब ऑप्शन को देखते हैं एक बार। व्यवस्थापक को शिकायत करेंगे, ए ऑप्शन है। दूस बी है दूतावास को शिकायत करेंगे। तीसरा है उन विद्यार्थियों से बहस करेंगे और उसका विचार बदलने सकारात्मक करने करने की कोशिश करेंगे, मतलब उनसे बात करेंगे, बहस करेंगे और उनका विचारों को हम सकारात्मक करेंगे, ठीक है। यदि इससे बाद भी बाद भी वे गालियाँ देंगे, आप उनकी शिकायत व्यवस्थापक को करेंगे। सही है, ये सही लग रहा है। अच्छा डी ऑप्शन एक बार देखते हैं। युवा उत्सव से पाकिस्तान से जाते समय उनको पीटेंगे और उनसे ही एक एक छात्र को एकांत स्थान पर भारतीय मित्रों की मदद से बांध देंगे। नहीं नहीं नहीं, कभी भी नहीं, ये नहीं, ये गलत है। तो आप लोगों को ये छोटी छोटी बातें याद रखना है, बाकी इसमें और कुछ नहीं है। पैंतालीस पैंतालीसों क्वेश्चन ऐसे ही मिलेंगे, इसमें से कुछ उसके रीजनिंग के होंगे जो मैं अभी ऐड करूंगा अगली स्लाइड में, अगले वीडियो में। कुछ होंगे रीजनिंग के होंगे, छोटे जैसे ब्लड रिलेशन होगा, नॉन नॉन वर्बल के होंगे या और भी किसी प्रकार के होंगे, तो मैं वो ऐड कर लूँगा। आप लोगों को पूरे फोर्टी फाइव का सेट एक बना के दूंगा, कैसे क्या आता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि कैसे आते हैं क्या आते हैं। आप लोगों को इसमें से जज करने हैं कि या क्या वो आपसे क्वेश्चन बन पा रहे हैं, अगर हाँ तो ठीक है, नहीं बन पा रहे हैं तो प्रैक्टिस करिए, सीखिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आप दस दस स्लाइड करेंगे तो ऑटोमेटिक आपके माइंड में बस जाएगा कि हाँ इनको ऐसे टैकल करना है, तो उसमें कोई सी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप लोग ऐसा करिएगा, इसको शेयर करिएगा तो काफ़ी बच्चों को हेल्प हो सकती है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे वीडियो आते ही रहेंगे भविष्य में। चलिए इसका ऑप्शन हम लोग देखते हैं कौन सा ज़्यादा सही हो सकता है या क्या हमें सही लग रहा है। तो इसका ऑप्शन हम लोग सी करेंगे कि हम उनसे बात करेंगे, उनके विचार को बदलेंगे, अगर फिर भी नहीं वो समझ पा रहे हैं तो फिर शिकायत बाद में करेंगे, ऐसा कर सकते हैं। तो हम इस इसका ऑप्शन सी मान सकते हैं, सी ज़्यादा सही होगा इसमें यहाँ पर। तो ठीक है, सी हम लोग इसको लॉक करते हैं। अगर आप लोगों को लगता है कि नहीं और भी कोई हो सकता है तो आप लोग बता सकते हैं मुझे, तो मैं उसमें रिव्यू करूँगा, पुनः विचार करूँगा, और आप लोगों से अगर सहमति होगी तो विचार कुछ और दूसरा भी देखा जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब तीसरा क्वेश्चन एक बार पढ़ते हैं। आप कमांडो की प्रशिक्षण देने वाले एक आर्मी अफसर हैं, आप अफसर हैं, आप अप, अपने आप को अफसर समझिए यहाँ पे क्वेश्चन पे। आप एक दोस्ताना सार्क रक्षा मिलने के लिए श्रीलंका की यात्रा पर जा रहे हैं। आपने वहाँ देखा कि एक दिन चार पाकिस्तानी अफसर रात से रात के समय लान में लॉन लॉन में बैठकर शराब पी रहे हैं। उन्होंने भारतीय झंडे को टेबल के नीचे नीचे रखा था जो उनके पैरों के नज़दीक था, और वे सभी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर आपके देश को गालियाँ दे रहे थे। फिर ये वो भी वही सेम क्वेश्चन आ गया कि आपको इसमें पेशेंस रखना है और बहुत बहुत तरीके से बहुत अच्छे से इसको क्या कहते हैं ऑप्शन को देखना है और जल्दी से जल्दी क्वेश्चन करने की कोशिश करना है, क्योंकि वहाँ तीस मिनट में पैंतालीस क्वेश्चन होते हैं और छोड़ने एक भी नहीं है, छूटे तो आप फेल हो गए, तो इस वजह से छोड़ना भी नहीं है और हो सके तो अच्छे से अच्छा जवाब देना है तो आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो आप बस केवल प्रैक्टिस करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा कितने क्वेश्चन मिल जाएं नज़र से गुजार दें हम लोग एक बार, वहाँ पे हम लोग क्वेश्चन मिलेगा तो आप चट से कर दीजिएगा, एक भी मिनट नहीं लगेगा वहाँ पे। आप लोग पढ़ेंगे तो हाँ ये वाले ये पढ़ा था एक बार, ऐसा दिमाग में आएगा आपके। चलिए इसको ऑप्शन को पढ़ते हैं। उनकी गतिविधियों को रिकॉर्ड करेंगे और उनका सामना करेंगे, वहाँ से झंडा लेकर उन्हें कहेंगे कि वे भारतीयों को गालियाँ देना बंद करें और बाद में रिकॉर्ड किए गए वीडियो को अन्य सभी प्रतियोगिताओं के बीच में प्रसार कर उन्हें बदनाम करेंगे। ये बदनाम शब्द आ गया है ना, तो यहाँ पे ये वाला सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, लेकिन इसके और ऑप्शन देखेंगे अगर इससे बेटर हो सकता है।
उनके बाद बी ऑप्शन है, उनसे वाद विवाद करेंगे और अपना विचार बदलने के लिए कहेंगे और फिर भी वे गालियाँ देंगे तो आप इनकी शिकायत व्यवस्थापक को करेंगे। अच्छा, यहाँ पे शिकायत कर देंगे लेकिन वो बात से पलट गए कि ऐसा नहीं था तो फिर फंस जाएँगे, आप भी दिक्कत में आ सकते हैं क्योंकि आपको रिकॉर्ड में रखना पड़ेगा। आप यहाँ पे आपको बताया गया कि आप ऑफिसर हैं, आपको अगर उसने गलत साबित कर दिया तो फिर आप दिक्कत में आ सकते हैं, इसलिए ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। आप तीसरा ऑप्शन है, आपने साथियों को बुलाएँगे और पाकिस्तानी झंडे को अपने पाकिस्तानी पाकिस्तानी झंडे को और पाकिस्तान को उनके सामने गालियाँ देंगे। नहीं, ये थोड़ी ना होता कोई गलत कर रहा है तो हम भी गलत करेंगे। गलत, ये ऑप्शन तो बिल्कुल गलत हो गया। बी सी कट गए और डी देखते हैं, उनकी गतिविधियों को रिकॉर्ड करेंगे। हाँ ये सही है। आप सभी अन्य प्रतियोगियों के सामने हाल में उनकी गतिविधियों के विशाल स्क्रीन पर प्रदर्शित कर, करेंगे, उन्हें बदनाम करेंगे। देखिए ये ऑप्शन और ये ऑप्शन में क्या फ़र्क है, इसमें ये बताया गया है, ये जो ऑप्शन डी वाला है ये तो ए में है ही है ये, और एक्स्ट्रा भी बात है। क्या एक्स्ट्रा बात है, उनकी गतिविधियों को रिकॉर्ड करेंगे और उनका सामना करेंगे। सामना का मतलब है उनसे बात करेंगे कि क्या है ये, कैसे क्यों कर रहे हो, इसका मतलब सामना करेंगे। वहाँ से झंडा लेकर उन्हें कहेंगे कि वे भारत को गालियाँ देना बंद करें और बाद में रिकॉर्ड किए गए वीडियो को अपने अन्य प्रति, मतलब डी वाला ए में तो है ही है, एक्स्ट्रा कुछ बातें हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा अच्छा होगा ए ऑप्शन, इसलिए हम लोग ए ऑप्शन को टिक मार देंगे। और ज़्यादा जो बड़े ऑप्शन होते हैं उन्हें पहले पढ़िए, क्या कहीं इसमें ज़्यादा बातें कही गई हैं अन्य ऑप्शन की अपेक्षा, तो आप लोग ये ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है और भी क्वेश्चन चाहिए तो आप लोग कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए। Thank you.